हेलो एवरीवन, तो जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं कि आपके कोस्ट गार्ड नाविक और यांत्रिक का जो स्टेज टू है वो शुरू हो चुका है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Coastguard Navik GD, DB और यांत्रिक के जीरो एक दो हज़ार चौबीस बैच के स्टेज टू के कंप्लीट रिव्यू को लेकर बात करेंगे कि स्टेज टू में क्या-क्या और कैसे हो रहा है। क्योंकि दोस्तों इस बार जो है आईसीजी के स्टेज टू में बदलाव किए गए हैं और इस बार जो है असेसमेंट टेस्ट को भी यहाँ पे ऐड किया गया है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि दोस्तों पूरी जानकारी आपको वीडियो में देखने को मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन उससे पहले आपको बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोग चैनल के ऊपर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। तो दोस्तों सबसे पहले जो है कैंडिडेट का सेंटर के ऊपर जाने पर बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जा रहा है और उसके बाद जो है दोस्तों कैंडिडेट्स को आगे भेजा जा रहा है इस बार असेसमेंट टेस्ट के लिए। और ये दोस्तों असेसमेंट टेस्ट क्या है, किस तरीके से हो रहा है, इसमें किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो कंप्लीट डिटेल में इसकी आपके साथ में शेयर करता हूँ। तो दोस्तों असेसमेंट टेस्ट जो है ये आपके दो स्टेप के अंदर कंप्लीट होगा, यानी कि इसमें भी जो है आपको यहाँ पे दो टेस्ट देने पड़ेंगे, ठीक है। अगर बात करें पहले टेस्ट को लेकर तो दोस्तों आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं इसका कंप्लीट रिव्यू। इसमें जो है आपको 40 मार्क्स का टेस्ट देना होगा, जिसमें कि आपके टोटल 40 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और ये जो सारे क्वेश्चंस हैं ये आपके स्टेज वन के जो सब्जेक्ट थे उनमें से ही पूछे जा रहे हैं और बहुत ही बेसिक से क्वेश्चन जो है आपसे पूछे जाएंगे। अगर मैं बात करूं यहाँ पर सब्जेक्ट्स की कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स में से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं जीके, रीजनिंग, इंग्लिश और मैथ्स, इन चार सब्जेक्ट में से क्वेश्चन हैं। और ये क्वेश्चंस जो है आपके 40 क्वेश्चंस बनेंगे, 40 मार्क्स के रहेंगे और इसके लिए जो है आपको 30 मिनट का टाइम मिलेगा। और साथ ही दोस्तों इसमें जो है कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। अब काफ़ी सारे कैंडिडेट्स जो है मैथ्स से डरते हैं, तो सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें जो है मैथ्स के सवाल नहीं है। ये जो मैंने एक दो सवाल मैथ्स के लिखे हैं ये भी एकदम बेसिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं मैथ के, ठीक है। तो ये हो गया आपका फर्स्ट टेस्ट और ये जो है आपको सिर्फ क्वालिफाई करना है, यानी कि 20 नंबर जो है इसमें आपको सिर्फ लाने हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका एक और टेस्ट होगा जिसको आप एस आर टी यानी कि सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट भी बोल सकते हैं, जिसमें कि आपकी ऑफिसर्स लाइक क्वालिटीज़ या फिर जो है ओ एल क्यूज़ को देखा जाता है या फिर आपकी मानसिक तर्क शक्ति को देखा जाता है। अब इसमें किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं और क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं और कितना टाइम दिया गया था, तो ये भी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। इसमें जो है आपको टोटल 38 क्वेश्चंस दिए गए थे, जिसके लिए आपको 30 मिनट का समय दिया गया था, ठीक है। और इसमें भी जो है कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं थी और यहाँ पर इसको भी जो है सिर्फ क्वालिफाई ही करना था, ठीक है। मैं आगे आपके साथ में डिटेल्ड में क्वेश्चन शेयर करूंगा कि किस तरीके के क्वेश्चन आज इन दोनों टेस्ट में पूछे गए थे। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पर कि आज पहले टेस्ट में कौन-कौन से क्वेश्चन थे जीके, इंग्लिश, रीजनिंग और मैथ्स में से, तो आप देख सकते हैं कि जीके के कुछ क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पर लिखे हुए हैं।
कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का जो संबंध है ये किसके साथ है? तो हम जानते हैं एलपीजी गैस कनेक्शन से जुड़ा हुआ है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, ठीक है। दूसरा सवाल था कि गांधी सागर बांध जो है ये कौन सी नदी पर स्थित है? तो गांधी सागर बांध दोस्तों ये चंबल नदी के ऊपर बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि किस नदी को जो है बंगाल का शोक कहा जाता है? तो हम जानते हैं कि दामोदर नदी को जो है बंगाल का शोक कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन था कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। उसके अलावा एक और क्वेश्चन था कि प्रति व्यक्ति जो है सर्वाधिक कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन किस देश में है? तो ये कतर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन था कि प्लेइंग इट माई वे ये जो पुस्तक है ये किसकी जीवनी है? तो हम जानते हैं कि ये सचिन रमेश तेंदुलकर की जीवनी है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन था कि न्यायाधीशों की नियुक्ति जो है इनमें से किसके द्वारा की जाती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा जो है आपके जजेस की नियुक्ति को किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि कथकली जो है इनमें से किस राज्य का एक नृत्य है? तो हम जानते हैं केरल का है ये। और अगला सवाल था लोकटक झील जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो लोकटक झील दोस्तों ये जो है आपके मणिपुर में पड़ती है, ठीक है। और एक और क्वेश्चन था जो कि शायद पूरा इस तरीके से था या नहीं था ये मेरे को पता नहीं, लेकिन कैंडिडेट ने शेयर किया है तो मैं बता देता हूँ कि सर्वाधिक उत्तम किस्म की चाय जो है कहाँ देखने को मिलती है? तो दोस्तों जो बेस्ट क्वालिटी की चाय है ये बंगाल में देखने को मिलती है, जिसमें कि दार्जिलिंग चाय वगैरह जो है काफ़ी ज़्यादा फेमस है, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस थे जो कि आपके जीके में पूछे गए थे। और अब अगर मैं बात करूं कि यहाँ पर जो है आपके रीजनिंग, इंग्लिश और जो बेसिक मैथ थी उनमें से क्या-क्या क्वेश्चन थे, तो देखिए दोस्तों रीजनिंग में जो है आपके बेसिक एनालॉजी, फिगर कंप्लीटेशन और जो आपके क्लासिफिकेशन वाले सवाल होते हैं उसमें से रैंकिंग का एक आध सवाल था और सीरीज के दो तीन सवाल पूछे गए थे। यानी कि रीजनिंग जो है बहुत ही ज़्यादा ईजी थी, बहुत ही बेसिक से क्वेश्चन रीजनिंग में आए थे। और इंग्लिश में दोस्तों आपके जो है वर्ब्स की जो फॉर्म्स होती है ना, जैसे कि आपके सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म, वो पूछी जा रही थी। एक्टिव पैसिव के जो है बहुत ही बेसिक से क्वेश्चन थे। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में से भी जो है आपके एक दो क्वेश्चन आए थे। और जो फिलर्स वाले क्वेश्चंस होते हैं यानी फिल इन द ब्लैंक, उनमें से क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है। तो ये हो गया आपका स्टेज 2 का जो आपका असेसमेंट टेस्ट था उसमें पहले टेस्ट की डिटेल, ठीक है, कि किस किस टाइप के क्वेश्चन आए थे। अब बात करते हैं कि जो सेकेंड टेस्ट हुआ था यानी कि एसआरटी, उसमें जो है आपके किस टाइप के क्वेश्चन आए थे। तो दोस्तों उसमें जो है क्वेश्चंस में आपको चार ऑप्शंस दिए गए थे और उसमें से जो है आपको बेस्ट सूटेबल ऑप्शन सिलेक्ट करना था, जिसके कुछ एग्जाम्पल क्वेश्चंस जो है मैं आपके साथ में यहाँ पर शेयर कर देता हूँ, आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे। जिसमें कि पहला सवाल है कि मान लीजिए कि आप और आपका दोस्त जो है आउट आउटडोर गेम कोई खेल रहे हो और आपका दोस्त जो है मान लीजिए कि गंभीर रूप से घायल हो जाता है और अचानक जो है बारिश भी शुरू हो जाती है, तो इस कंडीशन में जो है आप क्या करेंगे। तो इसमें जो है आपको चार ऑप्शंस दिए गए थे जिसमें कि आप जो है बेस्ट ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि इसके लिए जो है यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, जैसे कि इसमें दिया गया है कि उसे जो है आप प्राथमिक चिकित्सा देंगे, एम्बुलेंस को बुलाएंगे और वो उसे जो है अस्पताल ले जाएगी, ठीक है। और इसी टाइप से एक और क्वेश्चन आप यहाँ पे देख लीजिए, जैसे कि राम को जो है फुटबॉल की टीम के कप्तान के रूप में नियुक्त किया गया है, लेकिन अन्य खिलाड़ी जो है उसकी नियुक्ति के खिलाफ थे, तो वो जो है उस कंडीशन में क्या करेगा। तो यहाँ पे भी चार ऑप्शंस हैं। तो देखिए इसमें से अगर आप देखें और ऑफिसर्स के तौर पे सोचें या फिर जो है आप एक एज ए सेलर के तौर पे सोचें, तो यहाँ पर देखिए तीसरा ऑप्शन जो है सबसे बेस्ट हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर जो है आपको सिर्फ पॉजिटिव एटीट्यूड देना है, ठीक है ना, क्योंकि सेना में जो लोग होते हैं या फिर जो फौजी होते हैं वो कभी भी जो है नेगेटिव माइंड से नहीं सोचते हैं, ठीक है। उनको जो है हमेशा हर कंडीशन में पॉजिटिव रहना होता है। तो देखिए इसमें तीसरा ऑप्शन सबसे बेस्ट हो जाएगा कि वो जो है इतना अच्छा खेलेगा कि पूरी की पूरी जो टीम है वो उसका सम्मान करना शुरू कर देगी, ठीक है। तो इसी टाइप से दोस्तों मैं एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए भी यहाँ पर दे देता हूँ कि आप लोगों को बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। जैसे कि आपके लिए क्वेश्चन है कि आपको मान लीजिए कि अपने कॉलेज की जो है अंतिम अवधि परीक्षा के लिए देर हो रही है और आपको जो है वहाँ पर कोई बस नहीं मिल रही है, तो ऐसी कंडीशन में जो है आप क्या करेंगे। तो आपके पास भी चार ऑप्शन है और आप लोग जो है यहाँ पर बताइएगा कि इन चारों ऑप्शंस में से आपके लिए बेस्ट सूटेबल ऑप्शन कौन सा है, और अगर आप स्टेज 2 दे रहे होते तो आप जो है इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है वहाँ पर सिलेक्ट करते, ठीक है। तो दोस्तों ये कुछ क्वेश्चंस थे जो मैंने आपके साथ में यहाँ पर शेयर किए गए हैं, जो कि आज पूछे गए थे, और जिन कैंडिडेट्स ने भी इन असेसमेंट टेस्ट को क्वालिफाई कर लिया गया था उनको जो है आगे भेजा गया था पीएफटी और बेसिक मेडिकल के लिए, ठीक है। और पीएफटी के बारे में तो आप सभी लोग जानते ही हैं, इसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है। पीएफटी के अंदर जो है कैंडिडेट्स का सबसे पहले रनिंग हो रहा था, उसके बाद में वहां पर पुशअप करवाया गया और उठक बैठक करवाया गया था, ठीक है। मैं जिस कैंडिडेट का यहाँ पर जो है आपके शेयर कर रहा हूँ रिव्यू, ये जो है गांधीनगर के कैंडिडेट का रिव्यू है, ठीक है। हमारे काफ़ी पुराने स्टूडेंट हैं ये, ठीक है। तो दोस्तों वहाँ पर जो है ग्राउंड है जिसमें कि आपसे जो है लगभग 3 से 3.5 चक्कर लगवाए जा रहे हैं, ठीक है। और जो भी कैंडिडेट जो है पीएफटी को क्वालिफाई कर ले रहे हैं उनका बेसिक मेडिकल हो रहा है और कुछ पॉइंट्स में जो है रीमेडिकल भी दिया जा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों at the end of video मैं आप लोगों को यही बोलना चाहूँगा कि आपको जो है असेसमेंट टेस्ट से बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है कि कोस्ट गार्ड में जो है अब स्टेज 2 में भी पेपर होगा, उसको जो है हम कैसे क्वालिफाई करेंगे, क्या हमसे वो क्वालिफाई होगा या नहीं होगा। तो दोस्तों एकदम बेसिक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आपने ऊपर क्वेश्चन देखे होंगे, ठीक है। तो इसी टाइप के नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे और सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट वाले जो क्वेश्चंस हैं वो भी एकदम बेसिक से क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग मान लीजिए कि स्टेज 1 को क्वालिफाई कर लेते हैं ना, तो स्टेज 2 आप लोगों के लिए जो है बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाता है और उसमें जो है आप थोड़ी सी भी अगर आप प्रिपरेशन कर लेते हैं तो ये आप आराम से निकाल लेंगे, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग देख रहे हैं कि डे बाय डे जो है कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, हर वैकेंसी में जो है आपके कंपटीशन इंक्रीज हो रहा है। तो दोस्तों कोस्ट गार्ड की जो अगली वैकेंसी है ये आपको बहुत ही जल्द यानी कि फरवरी फर्स्ट वीक तक देखने को मिल जाएगी। तो आपको जो है अभी से अपनी तैयारी शुरू कर देनी है, क्योंकि जो है आपको दोस्तों देख पा रहे हैं कि कंपटीशन इंक्रीज हो रहा है, ठीक है।
तो यही बोलना चाहूँगा कि आप अपनी से तैयारी जो है अभी से शुरू करें और हमारी क्लासेस भी जो है जल्द शुरू होंगी और इसके अलावा आप हमारी पुरानी प्लेलिस्ट को भी चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों Telegram ग्रुप को जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, क्योंकि वहाँ पर जो है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले देखने को मिलती है किसी भी चीज़ की, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करिएगा, चैनल पर अगर आप लोग नए हो तो इसको सब्सक्राइब करिएगा और दोस्तों अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।